देखो, बहुत बड़ी खुशखबरी है और मुझे पर्सनली काफ़ी खुशी हो रही है। फाइनली मरीन इकोलॉजी को बचाने में कुछ यहाँ पे स्टेप्स लिए जा रहे हैं। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। कल मैं जीना चढ़ रहा था और मेरा पैर फिसला, टक से मेरा जो घुटना है वो जीने पे लगा, ऐसा लगा प्राण निकल गया, तो उछलने लगा मैं बंदरों की तरह पूरे घर में, और बुरी हालत है, तो बहुत ज़्यादा मैं मूवमेंट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन खैर बोल दिया करूंगा तो मैं ही। <laughs> United Nation high seas treaty draft agreement जो है वो फाइनली बना लिया गया है। It is actually prepared. तो क्या है ये हाई सीज क्या होते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर वन एंड थ्री दोनों के लिए ही। तो ड्राफ्ट इंटरनेशनल एग्रीमेंट जिसको United Nation high seas treaty बोला जाता है, ये फाइनलाइज किया गया है, ठीक है, ताकि ओपन सीज क्या है सब बता दूंगा, परेशान मत होइए। तो ये फाइनलाइज किया गया है, याद रखिएगा, फाइनल कि चलो अब इस पे हम कदम बढ़ाएंगे, है ना। अब ये बहुत बड़ी जीत है मल्टीलेटरलिज्म पे, ठीक है, जो ग्लोबल एफर्ट्स हैं डिस्ट्रक्टिव ट्रेंड्स को काउंटर करने के लिए, वो मतलब देखो, अगर हम पूरी दुनिया की बात करें तो 75% के करीब पूरी वाटर बॉडीज है, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, समझ गए? हवा एटमॉस्फेयर, जमीन लिथोस्फीयर, बाकी पानी हाइड्रोस्फीयर, बहुत जरूरी है ना। तो पानी ही पूरी दुनिया को बना रही है, ठीक है, लेकिन पानी हमारे खतरे में है पॉल्यूशन की वजह से, प्लास्टिक की वजह से। अटलांटिक पे इतना ज्यादा प्लास्टिक जमा है, मैंने एक वीडियो देखा था, मैं उसका संदर्भ भी आपको देता रहता हूं, यूट्यूब पे अवेलेबल है। एक कछुआ है, टर्टल, सी टर्टल, जो कि आपको हाई सीज में मिलेंगे, उसकी नाक में प्लास्टिक का एक टुकड़ा फंस गया है और वो निकालते हैं, ठीक है, वो निकालते हैं, तो जब आप उसको निकालते हुए देखेंगे ना, देखिए मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, आपका दिमाग खराब हो जाएगा, क्योंकि उसके पूरे नाक में खून लग जाता है, पूरे मुंह में, और वो ऐसे तड़पता है कि आप उसी वक्त बोलेंगे कि ये हो क्या रहा है। ये जो प्लास्टिक का ढेर जमा है पूरे ओशन में, इसको कौन साफ करेगा और कब साफ करेगा, ठीक है। हाई सीज क्या होते हैं? जो किसी के ज्यूरिसडिक्शन के बाहर, जैसे 370 किलोमीटर तक, 200 नॉटिकल माइल्स तक किसी देश का ज्यूरिसडिक्शन होता है, ठीक है। समुद्र है जैसे भारत का इंडियन ओशन है, तो भारत 370 किलोमीटर तक सब कुछ कर सकता है। यहां पे पानी पे भी बॉर्डर्स है, आप इतना समझिए कि 370 किलोमीटर तक बॉर्डर है। उसके बाद ये हाई सीज है। हाई सीज का मतलब ये कि उसकी गहराई बहुत ज्यादा है, ठीक है, हाई मतलब ऊंचा नहीं है, गहराई बहुत ज्यादा है, और फिर पूरी दुनिया के लिए वो ओपन है, उसको कोई देश कंट्रोल नहीं करता है। अब कई बार ऐसा होता है कि हाई सीज में जो देश हैं वो जाते हैं, अब वहाँ पे फिशिंग इशिंग अलाउड है, फिशिंग के नाम पे बहुत कुछ करते हैं, ठीक है, इलीगल काम करते हैं, कुछ लोग तो ड्रिल कर लेते हैं, पूरा तेल ही निकाल ले जाते हैं। चाइना जापान इसमें बहुत आगे है। वेल का शिकार हो रहा है, शार्क्स का शिकार हो रहा है, मरीन इकोलॉजी खतरे में है। 10% के आसपास जो स्पीशीज है वो एक्सटिंक्ट होने वाली है। पॉल्यूशन इतना ज्यादा है, हम सबको पता है कि अभी मैंने कल परसों, अ, कार्बन सिंक पे लेक्चर लिया था, ठीक है, तो मैंने आपको यह बताया था कि कार्बन सिंक क्या है, जहां पे कार्बन जा रही है। इस पूरी दुनिया में कार्बन ही कार्बन आज आप देख रहे हैं। तो ये स-, जो ओशंस हैं और जो पेड़ हैं और सॉइल है वो कार्बन को खींचते हैं, ठीक है। तो ये ओशन दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन सिंक है। लेकिन अब ओशंस ने जवाब दे दिया कि भैया अब हमसे ना हो पाएगा, बस बहुत कार्बन छोड़ दिए तुम, अब किसी और को पकड़ो। तो अब ये पेड़ों की तरफ चले गए हैं, पेड़ों को कार्बन सिंक बनाया जा रहा है, समझ गए। तो अब अभी तक पूरी दुनिया धड़ल्ले से सब कुछ कर रही थी ओशंस में, हाई सीज माई फुट, बाढ़ में गया हाई सीज। लेकिन अब यूनाइटेड नेशंस ने बोला बस बहुत हुआ, हम एक ड्राफ्ट एग्रीमेंट फाइनलाइज करते हैं। आमतौर पे क्या होता है, यूनाइटेड नेशन एक लॉ बनाता है, ठीक है, यूनाइटेड नेशन एक लॉ बनाएगा, उसके बाद पूरी दुनिया उस पर साइन करेगी और पूरी दुनिया फिर उसके हिसाब से अपने देश में लॉ बनाएगी। जैसे यूनाइटेड नेशन से कल से बोल दिया कि दाल चावल मैंडेटरी है, लेकिन वो खाली उसने बोला है। अब अगर भारत ने उस पर साइन कर दिया तो भारत को उस पर लॉ बनाना पड़ेगा, तो भारत अपना लॉ लेके आएगा, दाल चावल मैंडेटरी है, और जो यूनाइटेड नेशंस की गाइडलाइंस होगी उसमें चेप देगा। ये हिसाब किताब है, समझे आप। तो अभी पूरी दुनिया में ये एक पहला कदम है, लेकिन ये ऐतिहासिक है क्योंकि 40 साल से बस बातें हो रही थी और कुछ हो नहीं रहा था। अब आप समझे, तो इसीलिए ये मल्टीलेटरलिज्म की बहुत बड़ी जीत है। चलो, और इससे हमारे जो टू थर्ड, सत्तर प्रतिशत के करीब ओशंस बचे रहेंगे, बच जाएंगे, क्योंकि हाई सीज में ही सब कुछ इंपॉर्टेंट है। UPSC की अगर बात करते हैं तो 2024 का हमने बैच लॉन्च कर दिया है दोस्तों। Courses को अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। सारे Courses पे होली 25 कूपन कोड यूज करें, 25% आपको ऑफ मिलेगा। मजा आ जाएगी दोस्तों, क्योंकि जो हमारा course है वो शानदार है, टॉप है। हम एकदम जैसे होता है ना प्राइवेट ट्यूटर, वैसे काम करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर उसमें डिपेंड है, अगर आप, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट हैं, अगर आप एक इनिशिएटिव ले रहे हो, एक कदम बढ़ा, हम 10 कदम आगे बढ़ाएंगे। तो अगर आपको UPSC टॉप करना है, वे टू गो। और अभी तो प्रीलिम्स की स्पेशल क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। तो फाइनली नेशंस अकॉर्ड साइन कर रहे हैं। अब ये यूनिक्लॉस पता है कि नहीं भैया, इसी के ही अंदर है। और ये ओशन ट्रीटी जो है it's landmark, क्यों हमने बता ही दिया।
कि अभी तो ड्राफ्टिंग ही हो रही है कि खाली अभी इसको बनाई जा रही है, लेकिन जब इसको रेटिफाई किया जाएगा, देश इसको रेटिफाई करेंगे तो ये लीगली बाइंडिंग हो जाएगी। मैंने बताया ना अभी आपको भारत का एग्जांपल लेके बताया, अब दोबारा तो मैं समझाऊँगा नहीं। अब इसको Paris agreement for the ocean बोला जाता है। पेरिस एग्रीमेंट वैसे आपको पता है हवा के लिए, एटमॉस्फेयर के लिए तो आ गया, लेकिन समुद्रों के लिए इसको बोला जाता है ताकि biodiversity से डील किया जा सके जो कि नेशनल ज्यूरिसडिक्शन से बाहर हैं। मैंने बताया ना कि देश 370 किलोमीटर तक फिशिंग विशिंग कर सकते हैं, उनका राइट है, तेल निकाले जो निकाले, लेकिन उसके बाहर इस मतलब अब नहीं कर सकते। लेकिन आज कर, कल करते हैं देश, समझ रहे हो। अब भारत ने 30 और भारत और बहुत सारे ऐसे देशों ने 13 टू 30 एग्रीमेंट दिया था कि 30% ओशन को 2030 तक बचा लो। तो ये एग्रीमेंट 2022 में फाइनलाइज हुआ, लेकिन पैंडेमिक की वजह से काफी डिले हुए, डिसएग्रीमेंट हुए, क्योंकि बहुत 40 सालों से इस पे बात चल रही है, बस बात ही चल रही है, लेकिन अब जाके फाइनल स्टेज में। नीड क्यों है, जैसा कि हमने बताया, United Nation Convention on the Laws of the Sea, जिसको यूनक्लॉज बोला जाता है, जिसमें अमेरिका और इसराइल है ये नहीं। <laughs> कमाल की बात है। 1982 इसमें rights of the country regarding marine resources के बारे में बताया गया है, क्योंकि मरीन रिसोर्सेज हर किसी को जरूरत पड़ती है, समुद्र की हर किसी को जरूरत पड़ती है। आप डीप सी में ही जाएँगे तो तेल मिलेगा, डीप सी में ही जाएँगे तो और बहुत सारे मिनरल्स मिलेंगे, सिंपल सी बात है। तो ये जो प्रपोज्ड ट्रीटी है, it goes beyond exclusive economic zone EEZ की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की खाली हमारा है ये, दैट्स इट. एक्सक्लूसिव मतलब ही होता है हमारा है। तो एक्सक्लूसिव इकोनॉमी जोन वही कि यहाँ पे देशों का अधिकार है, जो कि 200 नॉटिकल माइल जो लगभग 370 किलोमीटर होता है, वहाँ पे where it has special rights for the exploration. उसके आगे हाई सीज बोला जाता है या ओपन सीज बोला जाता है, दोनों एक ही बात है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो हाई सीज मैंने आपको बता दिया, जो two thirds of the earth ocean है, 90% हैबिटेट फॉर लाइफ, इसीलिए ही बोला है कि बेटा 370 किलोमीटर तक ही तुम एक्सप्लोरेशन करोगे। अगर इसके आगे राइट्स दे दिए जाते तो ये बेच खाते समुद्र को, देश जो है ना ये खत्म कर देते, चाइना रशिया अमेरिका उठा उठा के वॉर लड़ लेते ये समुद्रों के लिए, पूरी दुनिया खत्म हो जाती। कहते हैं ना कि जानवर और इंसानों में क्या फर्क होता है, जानवर वफादार होते हैं, समझ रहे हो। तो ये हिसाब किताब है। अब बहुत सारी मरीन स्पीसीज जैसे डॉल्फिन्स, वेल्स, सी टर्टल्स, बहुत सारी fishes, they are at the risk. Whale और शार्क्स तो सबसे बड़ा रिस्क, सबसे बड़े रिस्क पे हैं, ठीक है। माइग्रेशंस करते हैं, नेशनल बॉर्डर्स क्रॉस करते हैं, हाई सीज पे जाते हैं, और prime territory for the discovery of valuable, जैसा कि हमने बताया कि एक से बढ़कर एक आपको यहाँ पे, अ, एनिमल्स मिलेंगे और साथ ही साथ वैल्यूएबल मिनरल्स भी मिलेंगे। इंटरनेशनल लॉ जो है वो चार ग्लोबल कॉमन्स को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। सबसे पहले हाई सीज, एटमॉस्फेयर, एंटार्क्टिका और आउटर स्पेस।
ग्लोबल कॉमन्स कौन होते हैं? जो resources domain that lie outside the political reach. कोई भी देश हाई सीज को टच नहीं कर सकता, एटमॉस्फेयर को टच नहीं कर सकता, एंटार्क्टिका में कुछ नहीं कर सकता, आउटर स्पेस में कुछ नहीं कर सकता, ठीक है, ये आप समझिए। अब आप ये देख लीजिए थोड़ा मैप में, ये है आपका इंटरनल वाटर्स, ये है आपका टेरिटोरियल सी, ये आपका एक्सक्लूसिव, यहां तक ही बस होता है, ठीक है। अब इसके बाद ये यहां तक, सॉरी, इसके बाद आपका हाई सीज आ गया, देख रहे हैं ना डेप्थ कितनी ज्यादा है, ये चीज है। चलो नीड क्यों है बता ही दिया, मैं दोबारा नहीं बताऊंगा कि बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो ड्रिलिंग और ट्रॉलिंग ऑपरेशंस है, जैसे जापान भर भर के वेल का शिकार करता है, वो सही नहीं है, वहां वेल खाई जाती है, तो इसको रोका जाए, फिशेस को बचाया जाए, मरीन इकोलॉजी को बचाया जाए, मेन यही है, ठीक है। अब देखिए जैसे 100 कंट्री, जैसे भारत ने भी 13 टू 30 की 30% ओशंस को 2030 तक बचाओ, ठीक है। ड्राफ्ट ट्रीटी क्या, वही कि भाई कंजर्व करेंगे मरीन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को, हम कंजर्व करेंगे सबसे पहले तो। Polluter pays principle, simple polluter pays मतलब यही कि अगर सिद्धांत अग्निहोत्री हैं और सिद्धांत अग्निहोत्री ने जाके अगर गंदगी फैले तो सिद्धांत अग्निहोत्री उसको साफ करेंगे और उसमें पेनाल्टी भी देंगे। यही है कि अगर तुमने पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल कहीं पे भी होगा, और होता ही यही है, कोई भी फैक्ट्री या कोई भी अगर पॉल्यूशन फैलाएगा तो वो उसकी जिम्मेदारी है, उसको साफ करे, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। बाकी बिल्डिंग इकोसिस्टम रेजिलियंस ये देख लीजिएगा आराम से, ठीक है। अब इसमें जो पार्टीज है ये सब करेंगी, ठीक है। अब देखिए इसमें एक और चीज है कि जैसे मान लीजिए कुछ आइलैंड्स होते हैं, छोटे-छोटे आइलैंड जो हाई सीज पे जाते हैं, है ना। अब ये जो देश होते हैं ना उसको भी रिकॉग्नाइज नहीं करते, इसमें इस ट्रीटी में आपको उनको भी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, एक्सेप्टेंस उनकी भी आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो जो भी है एडमिनिस्ट्रेटिव लेजिस्लेटिव सारे मेजर्स लेंगे ताकि इसको लागू किया जाए और लोग भी इसको जान सके। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आया होगा। बाकी तो जो मैंने बताया था वही है। हमारे UPSC course को जरूर अवेल करें, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। 2024 का बैच हमने लॉन्च कर दिया है। Thank you so much.